हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। इस वीडियो में हम जानेंगे marking scheme class tenth English language and literature, code है 184, मॉर्निंग के क्या क्या दिया गया है। जो marking scheme है इसी के हिसाब से पेपर चेक होता है और जो आपका पेपर चेक होगा उसमें ये सारी चीज़ें देखकर ही आपको नंबर दिए जाएंगे। तो ये पहला डिस्कर्सिव पैसेज के आंसर हैं, ये उसका छठा पार्ट है और ठीक ऐसे ही सातवां, आठवां। ये दूसरा केस बेस्ड फैक्चुअल पैसेज, देखिए case based factual passage 10 mark का था, तो ये उसके मार्क्स हैं, नंबर हैं जो आपको आपकी आंसर शीट चेक करते वक्त टीचर्स चेक करेंगे और फिर नंबर देंगे। ये क्वेश्चन पेपर आपके पास होगा, उस क्वेश्चन पेपर से आप मार्क लगाइए, निशान लगाइए कि आपने कितने सही करे और कितने गलत करे। टीचर्स चेक करके आपको आंसर शीट ज़रूर दिखाएंगे। ये ग्रामर का है, 10 मार्क का ग्रामर है जिसके अंदर ये मार्क्स दिए गए हैं। जो भी आपको एरर आ गया या फिर फिल फिलअप्स आ गया या एरर करेक्शन आ गई। राइटिंग स्किल में देखिए, for both 4A and 4B any one total 5 marks, format full credit of all aspect, content 2, organisation of coherence, fifth A fifth B, organisation of ideas, letter literature text book and supplementary reading text, ये 40 मार्क्स का है। यहाँ पर सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ हो जाती है वो है ग्रामर। ग्रामर का आपको ध्यान सही होना चाहिए क्योंकि ग्रामर में क्या लिख दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं, इन सब का चीज़ है। ये आपका क्वेश्चन नंबर 6 है। पॉइंट्स में आंसर दे रखा है, मीन्स पॉइंट्स में ही आपको आंसर अटेम्प्ट करने होते हैं पेपर में ताकि आपके अच्छे मार्क्स आएँ। ये आंसर की है, मतलब इतना तो आपको कम से कम लिखना होता है अपने आंसर्स में, आंसर शीट के अंदर। इससे ज़्यादा भी लिख सकते हैं बट इतना तो कम से कम लिखना ही लिखना है। 4 of 5 short questions first flight, देखिए ये है ऑर्गेनाइजेशन और ये इसको आप उतार भी सकते हैं, सही से लिख सकते हैं, ध्यान कर सकते हैं क्योंकि ये आपको दिक्कत करेगा, दिक्कत करेगा। अगर आपने ऐसा नहीं लिखा तो आपको पूरे मार्क्स नहीं मिलेंगे आपके फाइनल एग्जाम्स में। तो ये है आपका, अ, सही सही से आंसर की, कम से कम इतनी चीज़ें तो आपको लिखना ही चाहिए। क्या रीज़न थे, क्या कैरेक्टर्स थे, सभी आंसर्स मैं यहाँ पर आपको दे रहा हूँ, दिखा रहा हूँ। आप नोट जहाँ भी रोकिएगा वहाँ रोक के आप नोट कर लीजिए उसको। काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि आपको आंसर्स मिल जा रहे हैं समय पे।
ये अमेंडा फर्स्ट फ्लाइट, और ये चल रही हैं few things few hints. Class tenth English का ये मॉर्निंग का है और यहाँ पर ये पेपर फिनिश हो गया। तो उम्मीद ये है कि आप इसको अच्छे से नोट कर रहे होंगे और अपने मार्क्स कितने आएंगे अब आप आरा-, आसानी से पता लगा लेंगे इस आंसर शीट से मैच करके। अपने दोस्तों को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए। Thank you.